अजय दो आप लोगों से देन साल में मेरे करल पहली मुलकात वही है और आप सब को नहीं साल की मुबारत करें जावास त्यार हो तो बताने तो फ्रेम में नहीं आ रहे हों जब तो इदर पीछे लियाओ तुसी आप यह महुता दी इस गैप में डालो करें तो इस गैप में आओ इस गैप में तो इस गैप में तो इस गैप में तो इस पी बगारा ऑफी सब बीचे ख़़े हो सकते हैं जो आपकी टीम के अगर चाहें कि ख़़े हो आपकी कोड़ दीज़ आप और अब को आप वड़े अवाई टीज़ एफ से शॉप में अवागी करके रखनी मैं तो इस अश्वड़ केन एफटाउ एक्वर्ट में बीस इस पीज़ी आप सब जानते हैं कि अतनक की जननी दैशत की जमनी जो हमारे प्रोस में है जो दुनिय बद में बदनाम है अपने सर्जमीन से दैशत गंधी चलाने और इसका प्धादा करने के लिए अलगलगतर एकी तंजीमों को लंबे अर्से तक पालने के लिए और आम जनता बेगना लोगों का दैशत गंधी की कारवाईयों के जर्वे से खून बहाने के लिए इस बदनामी के दाग उनके चेरे पे इतने लग चुके हैं कि अब उच शपाए लिए दे शुके हैं और पूरे बुल्क में पूरे दुनिया में ये बदनामी के दाग जगा जगा चर्चा में आ रहे हैं इसी तरह की इनकी वैशियाना बोजदलाना तैराना दैशत गर्दी की हरततें जमो किश्मीर में बड़े लंबे अवसे से चल रही हैं यहां को और जहां का जवापसी बाइचारा है लोगों का अक्रास्टा रीजिन्स अक्रास्टा रिजिन्स अक्रास्टा कमिनिटीज की है उसको फिर से किसी तरीके से रवाइड किया जाए उसको फिर से जिन्दा किया जाए कल डी आई जी रिजौरी पुंच रेंज ने जो वहां की पुलीस की एक बड़ी कामजावी रही जो आईडी वहां पर जगा जगारा पर लगाने का इनका मंसूबा था उसको नकाम किया गया उसमें तीन लोगों की टुकडी जो पार बैठे दैशर गर्दी के आका उनके इशारों पर रिजौरी की एरिया को और उस जगों पर आईडीस लगा के निशाना बनाना चाहती थी डांगरी के इंसिडेंट के बाद वो पूरे का पूरा ग्रो पकड़ा गया उसके बारे में तक्सील डेटेल कल आप लोगों को मिल चुकी है आज हम जमू के नर्वाज में जो दो आईडी बलास्क 21 जनवरी को हुए थे उसकी डेटेल आपके साज़ा करने के लिए आए हैं मैं सबसे पहले जमू पुलीस को एसस्पी जमू उनकी टीम को एसपी साउथ डी एसपी सैवान और एसच्यों और बाकी टीन के लोग जो हमारे पीशे खड़े हैं उनको शावाशे देना चाहता हूं मुबारिक देना चाहता हूं कि उनने में बहुत ही मेनत के साथ इस केस को वर्क आउट किया है और इस गैशन गर्दी की साज़े के पी रात को जो दो बॉंब लगाए जया वीस की रात को जो इतीस की सुबा फटे रात को साड़िक साथ बज़े के आसपास पहला और फिर उसके बाद दूसरा और दोनों आईवीज के बीच में 20 मेंट का वकफा इस तरीके से रखा गया कि जब पुलीस के लोग स्क्योर्टी फ करने वाले उनको नुक्सान पजाया सकते हैं मगर पुलीस में अपनी सोपी का पालन करते हुए अच्छे तरीके से सिक्योशन को हैंडल किया और उस एरिया को अच्छे से सैनेटाइज किया जिसकी वज़ा से पहली आईडी में 9 लोग जखनी हुए मगर दूसरी आईडी ज नुक्सान को बचाय जा सकता बढए और नुक्सान और भी बड़ा हो सकता था तोकि पहली आईडी शोपी ती और दूसरी आईडी उससे पहीं ज्यादा बड़ी और इर्यादा जैओ था कि दूसरी याइवी ज़्यजा से ज्याबस्त नंग सांटरिए पुलीस में बड़ी मेहनत के साथ आरिफ नाम के दैशत गर्द को पकड़ा है जो रियासी का रहने वाला है और इसकी तप्तीश और इंटेरोगेशन के दुरान है यह पता भी चला कि यह आज से नहीं बलके पिछले लग पर तीन साल से यह पार जो हैंडलर हैं दैशत गर्दी को चलाने वाले जो लोग हैं रश्क्रे तौबाकर उनके साथ इसका तालमेल है इसका मौमा काफी सालों से कराची पाकिस्तान में जाता है कि सैटल वो रखा है बाने के जर्ये इसके साथ राब्ता हुआ और फिर एक दैशत गर्दी तजीन को जो पार से चलाने वाला कास्म नाम का अदमी है वो भी लियासी का रहने वाला है काफी लंबार सा पहले वो पाकिस्तान में जाके सैटल हुआ है और आज पाकिस्तान की दैशत गर्दी की जन्मी जो है उसका साथ देरा उसका समर्थत उनका स्कोटर है और दैश्त गर्दी पाकिस्तान में बैठ करके जहां पर करवाता है कासम ने लंबार सा पहले कुछ 19 में इसके साथ रागता साथ आपको जाद होगा शास्त्री नगर में काईडी हुई थी वह अभी तक उसका करने वाला कौन था वह नकाब नहीं हो पाया था जही आदमी है जो शास्त्री नगर में फ़ब्री 22 में आईडी हुई थी यही आदम आपको यहीं जाद होगा कि कट्रा में जो बस में आग लगी ब्लास के बाद उसमें बहुत सी चीज़ें पुलीस वर्काउट कर पाई थी मगर उसकी एक तार अभी तक जुड़नी रही थी यह कड़ी अभी तक जुड़नी रही थी कि वह आईडी फिट किसने करी पास के अ जाद से जादा नफसान हो सके और आईडी लगाने की जगा भी वह डूंडी थी जो पटोल टेंक को ही बरूद की पर इस्तेमाल कर सके और इसमें आईडी बस के अंदर जा करके सीट नंबर तीन के नीचे यहां पटोल पॉंप पढ़ता है उसके बिल गुल उपर फिट करी थी बात जहीं खत्मनी होती एक आईडी और अभी इसके पास मौजूद थी और इस आईडी का फोटो और हो सकता है कि तोड़ी देटा को सही आईडी भी आपके साथ बार शेयर कर दी जाए ओक पर फ्यूम आईडी है बाटल पर फ्यूम की देखती है और अगर गलती से इसके हाथ में आईडी होगी उसका मौके पर ही नुक्सान हो जाएगा जो पहली आईडी अभी तक इस्तेमाल करी जो शास्तिन नगर में हुई वो टाइलर वाली डॉइस थी जो कटड़ा की बस में आईडी लगाई गई गई वो स्टिक्की बॉंग की फॉर्म में थी जो साथे 400 ग्राम के क्रीब क्रीब एस्पोजय मटीरं रहता है और जो जहां पर लगाई याईडी एक साथे 700 ग्राम की पहली आईडी और जो दूसरी थी उसका बजन एक त्रेलों से भी ज्यादा था टिफन आईडी थी स्टील टिफन आईडी और जो अब़ी आईडी प्रवाईयों में अंदर ऐसे लोग नोटिफाई किये गए हैं एस टैरिस्ट गार की टुकडों को पल भी रहा है और साथी साथ कुछ और टुकडों के लिए अपने लोगों को नुकसान भी पुचा रहा है पते चला है कि इसको पहली आईडी लगाने में भी इसको ऐसा ही फ जो लोग जखनी हुए थे उनको भी लाया है तो आप इस प्रेस्ट के बाद उनके साथ मुलाकात भी कर सकते कि उनके जजबात उनकी फीलिंग क्या है पर हम चाहते जी थे कि उनको जब इनसाफ मिले तो उनको पता चले कि जमोकुश्मीर पुलीस जो है वो उनके लिए कित इस टीम को दिन रात जो मेनद कर रही थी इसको पल-पल इनका हैंड होल्डेंग और इनकी सपोर्ट करने के लिए जो सीनिर आफीसर है डी जी रेज है एडी जी जमो है मकेश साब इनको भी मबार्ट बाद देना चाहता हूं कंप्लिमेंट करना चाहता हूं यह बहुत तक् ने कपड़ें तक जला दिये कोई एविड्नस इसमें छोड़ा जूते भी जला दिये जो पहन के गया था कप्रें जला दिये जो कहता फोन अपना तोड़ और इसको आफिर पकड़ा गया है इस इस इनसिटेंट के बारे में अभी तो एक ही ही का है उसके लावा अगर कुद विजया मैं